Hello friends, welcome to A twenty four knowledge official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Indian Institute of Technology Kanpur IIT Kanpur की न्यू रिक्रूटमेंट नोटिफिकेशन के ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर जो ये नोटिफिकेशन है आईआईटी कानपुर में, ये आपकी जूनियर असिस्टेंट रिक्रूटमेंट 2022 के लिए जारी की गई है, जिससे रिलेटेड जानकारी फ्रेंड्स आप चेक कर सकते हैं वीडियो डिस्क्रिप्शन में जाकर, या फ्रेंड्स आप Jobrasta डॉट कॉम पर विजिट कर सकते हैं, आपको इससे रिलेटेड सारी जानकारी देखने को मिल जाएगी। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो ये नोटिफिकेशन है जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए, इसमें आपकी टोटल 119 पोस्ट है, जिसमें फ्रेंड्स यहाँ पर जो ये वैकेंसी है ये आपके रेगुलर बेसिस पर आपकी रहेगी। 21 से 30 आपका एज क्राइटेरिया रखा गया है। बैचलर डिग्री आपके पास है किसी भी स्ट्रीम में और साथ में नॉलेज है कंप्यूटर एप्लीकेशन की, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। डिजायरेबल फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपसे 2 साल का एक्सपीरियंस रिक्वायर्ड किया गया है। अगर आपके पास है तो आपको एक्स्ट्रा बेनिफिट मिल जाएंगे, नहीं भी है तो आप ओनली डिग्री के साथ भी आप आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स जो पे मैट्रिक्स है वो 21,700 से 69,100 रुपये सैलरी आपकी रहेगी। बात करते हैं फ्रेंड्स अब इसके फॉर्म अप्लाई प्रोसेस के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को SUBSCRIBE नहीं किया है, SUBSCRIBE करें, शेयर करें, LIKE करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए जो फॉर्म है फ्रेंड्स वो 9 नवंबर 2022 तक आप आवेदन कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले एडवर्टाइजमेंट को ध्यान से चेक जरूर कर लें। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए लॉगिन सेक्शन है, तो लॉगिन करने से पहले आपको रजिस्टर करना होगा, तो आप रजिस्टर न्यू यूजर टैब पर क्लिक कर देंगे। इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने फ्रेंड्स यहाँ पर रजिस्ट्रेशन पेज ओपन हो जाएगा। तो आप जो भी यहाँ पर यूजर आईडी क्रिएट करना चाहें वो आप कर सकते हैं। अगर वो अवेलेबल होगी तो आपको फ्रेंड्स यहाँ पर शो हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर जो पासवर्ड बनाना है ये मिनिमम 6 कैरेक्टर का और मैक्सिमम 15 कैरेक्टर का आपका होना चाहिए। और फ्रेंड्स देखिए अगर आपकी यूजर आईडी पहले से रजिस्टर है तो आपको दूसरी यूजर आईडी बनानी होगी, इसलिए मैंने कहा कि आप यूजर आईडी यहाँ पर क्रिएट करके देखें। अगर आपकी यूजर आईडी फ्रेंड्स यहाँ पर अवेलेबल होगी तो वो आपको शो कर जाएगी। इसके बाद फ्रेंड्स जब आप पासवर्ड यहाँ पर बना लेंगे, पासवर्ड को फ्रेंड्स आपको दोबारा से कंफर्म करना होगा। पासवर्ड कंफर्म करने के बाद आपका नेक्स्ट ऑप्शन है आपकी मेल आईडी का। आपको फ्रेंड्स आपकी जो भी active and valid mail ID है वो आपको यहाँ पर एंटर करनी होगी। मेल आईडी एंटर करने के बाद नेक्स्ट ऑप्शन है हिंट क्वेश्चन का। कोई भी एक हिंट क्वेश्चन आप यहाँ से ले सकते हैं और इसका नाम फ्रेंड्स यहाँ पर जो आंसर है उसका जो भी क्वेश्चन आप लेते हैं वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। ये एंटर करने के बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर ऑप्शन मिलता है सबमिट का, आप यहाँ से सबमिट इसे कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट होने के बाद अपनी मेल आईडी को रजिस्ट्रेशन डिटेल्स के लिए आप चेक कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है यूजर आईडी का और उसके बाद आप ऑप्शन मिलता है आपको पासवर्ड का। तो जो भी यूजर नेम एंड पासवर्ड आपने क्रिएट किया है वो डालकर आप यहाँ से लॉगिन कर लेंगे।
इसके बाद देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए आपको सबसे पहले एंटर करना है एडवर्टाइजमेंट नंबर, वो आप यहाँ सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद है पोस्ट नेम ऑप्शन, तो आपको यहाँ पर पोस्ट नेम सेलेक्ट करना होगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको जूनियर असिस्टेंट का ऑप्शन मिल जाएगा, आप इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। डिपार्टमेंट नेम में फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इंस्टीट्यूट ही सेलेक्ट करना है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर थोड़ा सा आपको वेट करना होगा क्योंकि ये साइट की वजह से आपको यहाँ पर जो है जो प्रोसेस है वो फ्रेंड्स आपकी यहाँ पर स्लो हो रही है। इसके बाद यहाँ पर फ्रेंड्स आपका कैटेगरी ऑप्शन है, तो आपको यहाँ पर कैटेगरी सेलेक्ट करनी होगी, आपकी कौन सी कैटेगरी है वो आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए मल्टीपल ऑप्शंस आपको मिल जाएंगे, तो general, EWS, SC, ST, OBC आपकी जो भी कैटेगरी है वो आप सेलेक्ट कर लें। हम यहाँ से जो है ओबीसी से ट्राई करेंगे फॉर्म को अप्लाई करने का। अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो पीएच सेलेक्ट कर सकते हैं और उसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर इस पर ऑप्शन पर टिक करना होगा। अगर आप रेगुलर एम्प्लॉई हैं आईआईटी कानपुर के, प्रोजेक्ट एम्प्लॉई हैं या फिर रेगुलर एम्प्लॉई हैं अदर आईआईटीज़ के, तो आप इन ऑप्शन को टिक कर सकते हैं। नहीं है तो आप इन्हें ब्लैंक छोड़ेंगे और उसके बाद ही फ्रेंड्स आप इसे सेव एंड कंटिन्यू करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आएगा आपका पर्सनल डिटेल सेक्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर सबसे पहले आपको एंटर करना है आपका नाम। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर एंटर करना होगा आपका फ्रेंड्स फादर नेम और नेक्स्ट ऑप्शन है आपके यहाँ पर DOB means date of birth का, तो आप यहाँ से जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है, डेट, मंथ एंड ईयर, वो फ्रेंड्स आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर ये सेलेक्ट करने के बाद आपको फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर मिलता है आपके एज का, तो आपको थोड़ा सा वेट करना होगा, ये ऑटोमेटिक क्लोजिंग डेट पर काउंट कर कर आपको यहाँ पर ये मेंशन कर देगा। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप यहाँ पर जो है जेंडर सेलेक्ट कर पाएंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपका जो जेंडर है वो आप सेलेक्ट करेंगे, मैरिटल स्टेटस जो है वो आप सेलेक्ट करेंगे। अगर आप मैरिड हैं तो आपका जो स्पाउस नेम है मतलब पति या पत्नी का नाम वो आप दे सकते हैं। प्लेस ऑफ बर्थ क्या है वो आपको यहाँ पर जानकारी प्रोवाइड करनी होगी और कोशिश कीजिए ये कैपिटल लेटर्स में आप यहाँ पर फॉर्म को अप्लाई करें। नेशनलिटी क्या है वो आपको यहाँ पर मेंशन करनी है। आपका जो रिलीजन है वो क्या है वो आप यहाँ पर दे सकते हैं। तो ये आपकी पर्सनल डिटेल सेक्शन है जो कि आपको देना होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो है एड्रेस का, और ये है आपका प्रेजेंट एड्रेस, मतलब जो आप जहां पर प्रेजेंट में रहते हैं तो आपको एड्रेस मेंशन करना है, आपको आपका डिस्ट्रिक्ट मेंशन करना है, आपको आपका स्टेट मेंशन करना है, पिन कोड आप यहाँ पर देंगे, आपका मोबाइल नंबर और आपकी मेल आईडी आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे आपसे पूछा गया है जो आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस है वो आपका सेम है या नहीं है। अगर प्रेजेंट और परमानेंट सेम है तो आप सेम इस पर क्लिक कर सकते हैं, अलग अलग है तो आप अलग अलग एंट्री करेंगे और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आता है आपके क्वालिफिकेशन सेक्शन का। आप क्वालिफिकेशन में सबसे पहले आपको देना है बोर्ड का नाम, इसके बाद आपका ड्यूरेशन देना है, आपका जो ड्यूरेशन है आपके उस कोर्स का वो कितना है वो आप यहाँ पर एंटर करेंगे। आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है वो आपको देना है, किस डिवीजन या ग्रेड में आपने इसको पास किया है वो आप मेंशन करेंगे, आपकी परसेंटेज क्या है वो आप यहाँ पर एंटर कर सकते हैं। सब्जेक्ट फ्रेंड्स आपने कौन कौन सी यहाँ पर पढ़ी है तो आप फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो सब्जेक्ट्स हैं उनके नाम आप यहाँ पर इस तरह से एंटर कर सकते हैं। तो सब्जेक्ट्स की नेम एंटर करने के बाद यहाँ पर है स्पेशलाइजेशन, तो फ्रेंड्स आप यहाँ पर इसे जो है ब्लैंक छोड़ सकते हैं या फिर आप एनए लिख सकते हैं या फिर ऑल जनरल सब्जेक्ट आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं। तो आप कोई भी ऑप्शन यहाँ पर फिल कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नेक्स्ट ऑप्शन आएगा आपके यहाँ पर टेन प्लस टू का, मतलब आपके ट्वेल्थ का।
अब ट्वेल्थ में भी फ्रेंड्स आपको यहाँ पर देखिए ऑप्शन मिलेगा इंटरमीडिएट का, आप इसे सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पर फ्रेंड्स सेम अब आपको बोर्ड का नाम, आपकी ड्यूरेशन कितनी है, इसके अलावा आपका ईयर ऑफ पासिंग क्या है, आपका डिवीजन क्या है, ये सब जानकारी आपको यहाँ पर देनी होगी। तो ये फ्रेंड्स आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर जो भी जानकारी प्रोवाइड करना चाहें वो आप यहाँ पर कर सकते हैं। और ये सब्जेक्ट्स के नाम जो है फ्रेंड्स मैं सिर्फ सैंपल के तौर पर फिल कर रहा हूँ, आपका जो एक्चुअल डाटा है आपका वो आप यहाँ पर एंटर करने वाले हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए नेक्स्ट ऑप्शन आपका आता है यहाँ पर नीचे ब्लैंक ऑप्शन। अब जो क्वालिफिकेशन यहाँ पर रिक्वायर्ड है वो है फ्रेंड्स यहाँ पर डिग्री। अब डिग्री आपके पास जो है वो आपको यहाँ पर मेंशन करना होगा, तो आप डिग्री का जो नाम है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको यहाँ पर आपकी यूनिवर्सिटी का नाम मेंशन करना है, कितने साल का आपका ड्यूरेशन है आप उसकी जानकारी देंगे, कब आपने इसको पास किया है, किस डिवीजन में पास किया है, आप फ्रेंड्स यहाँ पर आपकी जो जानकारी है वो आप प्रोवाइड कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपकी जानकारी प्रोवाइड करने के बाद आप इस डाटा को सेव एंड कंटिन्यू कर देंगे। इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन आएगा वो है आपके एक्सपीरियंस सेक्शन का। अब यहाँ पर फ्रेंड्स देखिए अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस है तो आप उसकी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं, अगर कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इस ऑप्शन को स्किप कर सकते हैं। स्किप करने के बाद ही फ्रेंड्स आपका जो नेक्स्ट सेक्शन है जो कि है जनरल डिटेल्स का, ये आपका ओपन हो जाएगा, जिसमें फ्रेंड्स आपको देखिए यहाँ पर कुछ डिटेल्स आपसे पूछी गई हैं, तो ध्यान से आप यहाँ पर चेक करेंगे। अगर आप बिलोंग करते हैं S C, S T, OBC, general, EWS या फिर सब कैटेगरी आपकी एक्स सर्विसमैन या पीएच की है तो आप यहाँ पर उस कैटेगरी को सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर पूछा गया है आप रिजर्वेशन चाहते हैं नहीं चाहते हैं, तो आप उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड करेंगे। आप कन्विक्टेड हैं कोर्ट ऑफ लॉ के थ्रू या नहीं है उसकी जानकारी आप देंगे। आप कितने दिन में ज्वाइनिंग कर सकते हैं अगर आपका सिलेक्शन होता है आप उसकी जानकारी देंगे। पे स्केल फ्रेंड्स जो है आपका यहाँ पर जो मिनिमम पे स्केल है वो आप एक्सेप्ट करते हैं नहीं करते हैं। इसके अलावा आपको इस वैकेंसी के बारे में कैसे पता लगा आप उसके बारे में जानकारी प्रोवाइड करेंगे और उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू यहाँ से कर देंगे। नेक्स्ट ऑप्शन फ्रेंड्स आपका देखिए जनरल डिटेल्स के बाद ऑटोमेटिक जो ओपन होगा वो होगा अपलोड डॉक्यूमेंट्स का। तो यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए कुछ इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। इंस्ट्रक्शंस को आप यहाँ पर थोड़ा सा ओपन करेंगे तो आप थोड़ा सा वेट कर सकते हैं, आपके सामने इंस्ट्रक्शंस जो है वो ओपन हो जाएंगे। जिसमें फ्रेंड्स आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं कि आपका जो फाइल है उसका जो प्रॉपर जो एक्सटेंशन है वो प्रॉपर होना चाहिए। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको साइज बताया गया है कि जो साइज है फोटो का वो फ्रेंड्स 30 के बी, सिग्नेचर का साइज जो है वो 20 के बी ज़्यादा आपका यहाँ पर नहीं होना चाहिए। तो आप यहाँ पर क्लोज करेंगे। आपका डेट ऑफ बर्थ सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है, मतलब 10 की मार्कशीट अपलोड कर सकते हैं। एसेंशियल क्वालिफिकेशन, जो एसेंशियल क्वालिफिकेशन है वो है आपकी डिग्री जो कि आप यहाँ पर अपलोड करेंगे। आपका कास्ट सर्टिफिकेट, अगर आप पीएच कैंडिडेट है तो पीएच सर्टिफिकेट, ईडब्ल्यूएस है तो ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट, आपका इंस्टीट्यूट का आईडी कार्ड अगर आपके पास है तो आप दे सकते हैं, एक्सपीरियंस है तो आप एक्सपीरियंस अपलोड करेंगे और उसके बाद फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आप यहां पर अपलोड कर देंगे। इसके लिए आपको फ्रेंड्स क्लिक here पर क्लिक करना है, थोड़ा सा वेट करना है और उसके बाद फ्रेंड्स आपके सामने ब्राउज का जो ऑप्शन है वो ओपन हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स आप ब्राउज पर क्लिक करेंगे, फाइल को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद यहां से फ्रेंड्स आप इसे अपलोड कर देंगे। अपलोड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आप यहां पर जेपीजी पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड कर सकते हैं। साइज फ्रेंड्स एक एमबी से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए।
एक बार फाइल अपलोड होने के बाद आपको फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो ऑप्शन है वो आपको मिल जाएंगे कि आपने ये डॉक्यूमेंट जो है अपलोड कर दिए हैं। इसके बाद ही फ्रेंड्स आप इसे कंटिन्यू कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपके सामने जो ऑप्शन ओपन होगा वो होगा प्रीव्यू का, एप्लीकेशन प्रीव्यू सेक्शन। यहाँ पर प्रीव्यू पर आप क्लिक करेंगे और अपने प्रीव्यू को चेक कर लेंगे। तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये सेल्फ वेरिफिकेशन के लिए है, तो एक बार डाटा को चेक कर लें। अगर आपको लगता है कोई गलती है तो आप बैक जाकर इन ऑप्शन पर क्लिक करके उसे सही कर सकते हैं। आपको लगता है कोई भी गलती नहीं है तो आप डिक्लेयर करेंगे और उसके बाद फ्रेंड्स पेमेंट करने के लिए आप मेक फी पेमेंट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स आपके सामने यहाँ पर ऑप्शन है नेट बैंकिंग का। अगर आप नेट बैंकिंग सेलेक्ट करना चाहें या फिर आप क्रेडिट कार्ड या डेबिट कार्ड के थ्रू पेमेंट करना चाहें, आप ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद पे वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको आपके कार्ड नंबर, कार्ड की एक्सपायरी डेट, कार्ड का जो सिक्योरिटी कोड है वो डालना है और उसके बाद फ्रेंड्स पे नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आपका पेमेंट वेरीफाई होगा उसके बाद फ्रेंड्स अपना फाइनल प्रिंट आउट निकालकर अपने पास आप रख पाएंगे फ्यूचर यूज के लिए, फ्यूचर रेफरेंस के लिए। तो यहाँ पर फ्रेंड्स इस वीडियो में मैंने आपको सारी जानकारी प्रोवाइड कर दी है कैसे आप IIT Kanpur Junior Assistant Recruitment 2022 का ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही अपडेट्स आपको लगातार मिल सके तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Last thanks for watching.